हेलो एवरीवन आर्फास किचन में आज फिर आप सब का बहुत स्वागत है तो आज मैं आपके लिए लेकर रही हूं मतर पनीर की बहुत ही टेस्टी और जबदस रेसिपी बहुत आसान रहने वाली है अन तक जरूर देखेगा और अगर में यह रेसिपी आप सब को पसंद आ अगर दो है तो हम चार टमाटर लेंगे यही रेशियो हमारे ग्रेवी का होना चाहिए परफेक्ट तील है मैंने हरी मिर्चे चार से पांच लिया मैंने काजू इन सब का मैं एक पाइन पेस्ट बना कर रेडी कर लूँगी तो यह देखेगे कि स्मूथ पेस्ट हमें बना कर अब इसी मसाले में हमें मिलाने है कुछ पाउडर मसाले आदा चमच हल्डी पाउडर एक चमच लालमेश पाउडर दो चमच धनिया पाउडर नमक अकॉर्डिंग टेस्ट अब इन सब को मिक्स करके और इनको हम साइड रख देंगे और अब हम पैन में लेंगे 4 एक चमच अजरगलसन पेस्ट और इन सभी को फॉत्भी कर लेंगे और अब इसमें डालेंगे इक क्या दो सभी मासालों को अब हमें बहुत अच्छ बून लेना है और जब धेखे मसाला हमाईशन अच्छ वूण चुका है मसाले जिए अच्छ बढ़ दिया है अब इसमें मैंने फ्लोजन मतल लिए आप किसी भी मतल के समाल कर सकते हैं एक कप पानी भी साथ में डाल देंगे तो हमें इनको डखके लग-बग 15 निट तब स्लो फ्लेम पर या मीडियम फ्लेम पर पका लेना है जब तक मतल अच्छे से गलनी जाती तब तक बीच बीच में हम इनको एक को चला लेंगे तो यह मतल गलने में जादा टाइम नहीं लेती है मतल हमारी बहुत अच्छे से गल चुकी है मटल के बाद अब इसमें डालें एक कप पनीर इसको मैं इस तरह से स्कोयर में कट कर लिया वह पर इसमें डालें मैं अदर चमश गरा मसाला पाऊडर आदा कब द बास्ट में डालें एक चममच फ्रेश क्रीम और अच्छे से मिक्स कर देंगे और फ्रेश हरे धनिये से हम इसको गार्मिश करेंगे तो देखिए रेटी हो चुका है हमारा बहुत ही जबदस टेस्टी चटपटा मतर पनीर तेखिए ग्रेवी कितनी जबदस बनकर रेटी किर देखिए पार अध्य ठेक्टी सो मच Christ ॉष झाय जाय